दोस्तों मार्केट में आजकल क्या होता है, हर दिन एक नया Smartphone लॉन्च हो जाता है और हर साल एक नया ब्रांड आ जाता है। आप लोग तो अच्छे से कहानी जानते होंगे, लेकिन इन सब के चक्कर में लोगों के मन में काफी ज्यादा Confusion हो जाता है। वेल, लोगों के मन में Confusion हो जाता है, लेकिन कंपनीज ऐसा क्यों करती है, इसके पीछे आज हम पता करने वाले हैं पीछे का रीजन क्या है। तो video अगर आप लोग को पसंद है तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो सबसे पहली चीज ये कि जो रीब्रांडिंग वाला खेल है, ज्यादा Smartphone लॉन्च करने वाला कोई नया नहीं है। इससे पहले हमारी जो Indian Smartphone कंपनीज थी वो ऐसा बहुत कर चुकी है। एक एग्जाम्पल लूं, पहले क्या होता था, Lava, Lemon, Karbonn, Micromax, Intel, iBall, Spice, ये सारी कंपनीज फिलीपींस, वियतनाम और चाइना से रीब्रांड करके smartphones को इंडिया में ला ला के बेचती थी और अलग अलग कंपनी से थी। और इन सब के पहले इतने ज्यादा फोन्स लॉन्च होते थे कि इनका बिजनेस मॉडल ये था कि कुछ फोन्स लाओ, इंडिया में इन्हें मार्केट करो और इन्हें जल्दी से जल्दी बेचो और फिर एक नया स्टॉक ले आओ। ये कहानी यहाँ पे चलती थी। और रीब्रांडिंग वाला जो खेल है ना Smartphone का, ये तब से आया क्योंकि जब ओडीएम वाले जो फोन्स थे लोग इंडिया में रीब्रांड करके बेचते थे। उसके बाद जो subbrand वाला जो खेल है ना, ये खेल भी चाइना से ही निकला था। यहाँ पे वन प्लस और OPPO का काफी अच्छा एग्जांपल है। वन प्लस के मेजोरिटी फोन जो अभी तक लॉन्च हुए वो कहीं ना कहीं OPPO के ही रीब्रांडेड फोन थे, यानी कि सॉफ्टवेयर बैक पैनल कुछ चीजें चेंज की गई थी, लेकिन बाकी हद तक काफी हद तक सिमिलर थे। One plus one, one plus X की बात करें, one plus three, one plus five, ये काफी सारे फोन थे जो ऑलरेडी OPPO के लॉन्च हो चुके थे चाइना के अंदर। लेकिन ग्लोबली इन सब के बारे में तब पता इसलिए नहीं चलता क्योंकि OPPO ने चाइना के अंदर अपने कुछ फोन्स लॉन्च करे थे, ग्लोबल मार्केट में नहीं ले गई थी, इसलिए लोगों को इतना फर्क नहीं पड़ा। लेकिन देखा जाए तो रीब्रांडिंग और subbrand वाला जो खेल है वो वहां से चल रहा है। लेकिन अब सवाल आता है कि आखिर अभी इस समय इतना ज्यादा कैसे हुआ कि हर साल आपको एक नया ब्रांड और एक हर दिन आपको एक नया Smartphone देखने को मिलता है। वेल, पीछे का एक रीजन ये कि पहले इंडिया का Smartphone market इतना ज्यादा कॉम्पिटिटिव नहीं था, अभी इस समय काफी ज्यादा कॉम्पिटिटिव है। मतलब अभी के समय इंडिया में कहानी ये चल रही है कि अभी के समय इंडिया के अंदर काफी सारे ऐसे लोग, ऑलमोस्ट 40% ऐसे लोग हैं जो Smartphone का एक्सेस नहीं है, उनमें से काफी सारे लोग रोजाना नया Smartphone परचेज कर रहे हैं और जिन लोगों के पास Smartphone वो पहले ज्यादा तेजी से अपग्रेड कर रहे हैं, उनको हर छह महीने, आठ महीने, नौ महीने में एक नया फोन चाहिए। इस तेजी से जो अपग्रेड साइकिल है वो बढ़ गया। और यहाँ पे वही सिंपल केस हो जाता है, ज्यादा डिमांड और ज्यादा सप्लाई का। अगर डिमांड ज्यादा है सप्लाई बढ़ा दो, सिंपल सी चीज है ना। इसलिए ज्यादा ब्रांड, ज्यादा कंपटीशन, ज्यादा फोन launches देखने को मिलते हैं। लेकिन बात की जाए तो एक इंपॉर्टेंट बात है कि इंडिया से ज्यादा कॉम्पिटिटिव मार्केट चाइना के अंदर है। और चाइना में अगर आप लोगों को नहीं पता तो इंडिया के मार्केट से ज्यादा जो Smartphone होते हैं वो चाइना के अंदर लॉन्च होते हैं और चाइना में ज्यादा नंबर ऑफ Brands एग्जिस्ट करते हैं और चाइना के अंदर ऑलरेडी कंपटीशन इंडिया से काफी ज्यादा है। और वही जो स्ट्रेटेजी होती है घूम फिर के इंडिया में आ रही है। अभी इंडिया के अंदर कहानी क्या चल रही है कि एक फोन आता है, छह से आठ महीने के अंदर उसका एक सक्सेसर आपको देखने को मिल जाता है।
हर दूसरे महीने आपको सिमिलर फोन देखने को मिल जाते हैं, किसी रीब्रांड करके किसी दूसरे sub-brand की तरफ से सिर्फ बैक पैनल चेंज करते हुए देखने को मिलता है। पता है ऐसा क्यों हो रहा है? मतलब कुछ समय पहले तक कहानी ये चलती थी कि एक फोन आता था, साल भर तक चलता था और साल भर के बाद उसका एक नया वर्जन देखने को मिलता था, हमें समझ में आता है। फिर धीरे धीरे जब कंपटीशन बढ़ने लगा, उसके बाद क्या हुआ पता है कि एक बार एक कोई कंपनी अपना एक फोन निकालती है तो दूसरी कंपनी उसे काटने के लिए एक फोन निकाल देती है और उसके बाद यही सिलसिला चलता चले जाता है। और ऐसा ही सिलसिला अभी सालों से चल रहा है और लग रहा है कि आने वाले समय में और ज्यादा खतरनाक हो सकता है। पहले क्या होता था, एक फोन आता था, एक साल भर तक रहता था। अब उसमें कंपनीज को क्या रहता था कि इनिशियली फोन की हाइप रहती थी, वो काफी ज्यादा बिकता था। उसके बाद धीरे धीरे हाइप खत्म हो गई तो डिस्काउंट, ऑफर, सेल वगैरह में उस फोन को वो लोग बेच लेते थे। और मार्केट में जब कॉम्पिटिशन कम था, लिमिटेड ऑप्शन थे, तो लोगों के पास भी लिमिटेड था, इसलिए वो फोन बिक जाता था। और अभी क्या हो रहा है कि मार्केट में पहले फोन का जैसे ही हाइप खत्म होने लगेगा, वैसे ही अगर वो दूसरा फोन इंट्रोड्यूस करेंगे तो उसका हाइप दोबारा से आ जाएगा और वो फोन की सेल दोबारा से चालू हो जाएगी। और मार्केट में मान लीजिए अगर एक किसी कंपनी ने एक अच्छा फोन निकाला, लेकिन वो फोन इनिशियली काफी अच्छा है, कुछ टाइम के बाद पुराना हो गया, लेकिन उसकी टेक्नोलॉजी अभी भी उसकी काफी अच्छी है, लेकिन उसकी हाइप कम हो गई। और दूसरी कंपनी अगर अपने लगातार नए फोन निकालती जा रही है तो जो पहले जिस कंपनी ने अपना सिर्फ एक फोन निकाला था ना, उसकी जो सेल्स है वो कहीं ना कहीं हर्ट हो जाएंगी। और इसीलिए क्या रहता है कि कंपनी हर दो से चार महीने के अंदर अंदर अपने नए फोन्स को निकालती है। मतलब सिंपल सी चीज ये कि कंज्यूमर को ज्यादा नंबर ऑफ चॉइसेस मिलेंगी और कंज्यूमर के दिमाग में तो हमेशा यही रहता है ना कि लेटेस्ट है तो वो हमेशा बेस्ट रहेगा। लेकिन ये चीज तब ट्रू नहीं होती जब रोज फोन लॉन्च हो रहा है। मतलब किसी भी smartphone के अगर बनने के साइकिल देखूं तो छह से आठ या नौ महीने लग जाते हैं कि smartphone को बनने के अंदर। लेकिन अगर दो से तीन महीने के अंदर एक नया फोन लॉन्च करना हो, फिर कंपनीज के लिए भी मुश्किल हो जाता है एक नया फोन बनाना। उसके बाद वो यही करती है, पुराना फोन लेती है, बैक पैनल चेंज करती है, रैम स्टोरेज चेंज करे, रीब्रांड करके किसी और ब्रांड के अंदर बेच दिया। या फिर ये लोग वो भी कर सकते हैं कि बैक पैनल चेंज किया, फीचर एक दो चीजें उधर उधर करी और वही फोन को दोबारा से रीलॉन्च कर दिया, आपका एक नया फोन बन गया, मार्केट में दोबारा से हाइप आ गई और जो लोग थे जो पुराना फोन ले चुके थे उन लोगों के लिए एक नया फोन मिल गया अपग्रेड करने के लिए। इस तरीके से कहानी चलती है। sub-brand के साथ भी यही खेल है। sub-brand के पीछे का एक सिंपल सा लॉजिक मैं आपको समझा देता हूं। ये चीज कोई नई नहीं है, हुआवे ऑनर बहुत कर चुके हैं, OPPO वीवो थे, फिर वन प्लस पूरा बीबी के ग्रुप यहाँ पे क्रिएट हो गया। और सिंपल सी चीज यहाँ पे ये थी कि मान लीजिए एक आदमी smartphone लेने के लिए दुकान में जाते हैं, ऑनलाइन भी जाता है, उसको चार फोन दिखाई देते हैं, एक फोन है एक कंपनी का और बाकी के जो तीन फोन है वो काफी ज्यादा सिमिलर है, लेकिन वो किसी एक बड़े ब्रांड के अंदर आते हैं, जैसे कि मान लीजिए बीबीके के अंदर। अब चार अगर ऑप्शन मिलेंगे उसमें से किसी एक फोन को चूज करना है तो वन बाय फोर प्रोबेबिलिटी हो जाएगी और इसका मतलब ये रहेगा कि 25% चांसेस रहेंगे कि उस एक कंपनी का फोन बिकेगा और 75% चांसेस ये कि जो बीबीके वाले वो अपना फोन बेच लेंगे दूसरी कंपनी। इसलिए जो sub-brand का खेल है वो यहाँ पे चलता है। पहले क्या होता था कि मार्केट में दो फोन है और दोनों को चूज करने के जो चांसेस है वो 50-50% है। अभी इंडिविजुअली फोन को चूज करने के चांसेस 25% हो गए और जब ज्यादा नंबर ऑफ फोन्स मार्केट के अंदर एक कंपनी के रहेंगे और उसी कंपनी के हो सकता है कि at the end of the day वो ज्यादा नंबर ऑफ फोन्स को बेच दे, यानी किसी एक पर्टिकुलर मॉडल को वो ज्यादा नहीं बेचेगी, लेकिन यहाँ पे क्या रहेगा कि अगर कंबाइंड सेल्स होंगी ना तो उस कंपनी के पास ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट जाएगा। ये पीछे की सबसे बड़ी सच्चाई मैं आपको बता रहा हूँ जो आज के समय में मार्केट में चल रही है, और इसीलिए आपको इतने ज्यादा फोन्स देखने को मिलते हैं और इसीलिए हर साल एक subbrand यहाँ पे क्रिएट हो जाता है। इवन ये मल्टीपल ब्रांड की जो स्ट्रेटेजी सच में काम कर गई। Xiaomi देखा तो इस समय Apple से ज्यादा फोन शिप कर दिए उन्होंने। पता है कैसे? यहाँ पे अकेले Xiaomi के अंदर मी की बात नहीं हो रही, यहाँ पर Redmi, Poco का भी हाथ है, सब लोगों ने मिलकर यहाँ पे अच्छे से काम कर दिया। ऐसे ही OPPO वाले पूरे ग्रुप का अंदर है, लेकिन उसे वहां इंडिविजुअल अलग तरीके से काउंट किया जाता है। और यहाँ पे मैं OPPO, Vivo, OnePlus, Realme इन सबको अगर मैं कंबाइन करूँ, और अब तो iQOO भी आ गया, उससे भी अगर मैं कंबाइन करूँ तो इंडिविजुअली इन सबका जो मार्केट शेयर होगा ना वो यहाँ पे हो सकता है Samsung से ज्यादा भी निकल जाए। और वहीं अगर हम बात Samsung की कर ही रहे तो Samsung इस टाइप की भी स्ट्रेटेजी फॉलो करता है। Samsung देखा जाए तो मार्केट में अलग अलग नाम से अलग अलग फोन निकालता है, कोई ए सीरीज में निकालता है, कोई एम सीरीज में निकालता है, और वो भी जानता है कि मल्टीपल फोन और ज्यादा से ज्यादा फोन अगर वो लोग निकालेंगे तो at the end of the day उनके ब्रांड नेम का फायदा उठा के फोन तो मार्केट में बिक जाएगा। लेकिन वही बात ये आती है कि ज्यादा फोन तो निकाल दिए, लेकिन ये लोग अपने subbrand क्यों क्रिएट नहीं करते? सिंपल सा आंसर ये कि Samsung जैसी कंपनी को subbrand क्रिएट करने की कोई भी जरूरत नहीं है। मतलब ये है कि Samsung इतने सालों से इंडिया में और ग्लोबल लेवल पे ऐसी प्रेजेंस है कि Samsung की जो ब्रांड वैल्यू इतने सालों में बनी है ना, वो दोबारा से एक subbrand क्रिएट करके उतनी बड़ी वैल्यू नहीं बना सकते। यानी कि अभी मार्केट में Samsung अपने नाम के कारण बिकता है और Samsung जितना आस करता है प्राइस लोग उतना देने को तैयार है, इसलिए Samsung मार्केट में टिका हुआ है। और अगर Samsung जैसी कंपनी अगर अपना एक subbrand क्रिएट करती तो उसको उस लेवल पे ले जाना है जिस पे आज ऑलरेडी Samsung खड़ा हुआ है, वहां पे ले जाना उसके लिए काफी ज्यादा डिफिकल्ट होगा। इसलिए Samsung सीरीज वाला खेल खेलती है, एक फ्लैगशिप सीरीज बनाएगी, एस सीरीज बनाएगी, अपने फोल्ड सीरीज बनाएगी जिसके लिए लोग ज्यादा पैसा दे सकते हैं। ऑफलाइन के लिए ए सीरीज बना देगी, ऑनलाइन के लिए एम सीरीज बना देगी। और गैलेक्सी देखा जाए तो आज के समय Samsung का ही ब्रांड बन के रह गया है। ये Samsung और Samsung galaxy को आजकल एक ब्रांड की तरीके से यहाँ पे ट्रीट किया जाता है। तो डेफिनेटली Samsung यहाँ पे एक subbrand तो क्रिएट करने नहीं वाली फिलहाल के समय में, अनलेस कोई बड़ी चीज यहाँ पे चेंज ना करे, क्योंकि Samsung जैसी ब्रांड वैल्यू तो यहाँ पे नहीं है। लेकिन जो नई चाइनीज कंपनी है उन्हें कई बार लगता है कि उनकी ब्रांड वैल्यू इतनी नहीं है और उन्हें दोबारा से एक नया ब्रांड क्रिएट करने की जरूरत है, इसलिए आपको नए ब्रांड देखने को मिलता है। काफी अच्छा एग्जांपल है रियलमी का। रियलमी पूरा का पूरा ब्रांड देखो Xiaomi को टैकल करने के लिए बनाया गया था, Xiaomi ने फिर पोको निकाला रियलमी और वन प्लस को टैकल करने के लिए। आईकू भी यहाँ पे इस बीच में आ गया जो कि पोको को टैकल कर रहा है, वन प्लस को टैकल कर रहा है। देखा तो इस तरीके से कहानी है। और जिस तेजी से स्टोरी बढ़ रही है तो लग नहीं रहा कि आने वाले समय जो smartphone launches का सिलसिला है, जो छोटे छोटे चेंजेस के साथ मार्केट में और ज्यादा देखने को मिलते हैं, ये सिलसिला रुकने वाला है। ये सिलसिला और बढ़ेगा और ज्यादा smartphone देखने को मिलेंगे और ज्यादा नए ब्रांड भी आपको आने वाले समय में देखने को मिलेंगे। ये मेरा यहाँ पे एक प्रेडिक्शन है। बाकी आप लोग क्या लगता है मार्केट में जो चीज चल रही है चीज सही हो रही है गलत हो रही है, आप लोग बताइए। कि आप लोग कई बार इतने सारे smartphone launches होने से कंफ्यूज हो जाते हैं कि नहीं हो जाते कि कौन सा ले कौन सा ना ले, क्योंकि देखा है तो कंपनी के हिसाब से तो चॉइसेस है, लेकिन रियल कंज्यूमर के हिसाब से Confusion हो जाता है। तो दोस्तों आप लोग अपना ओपिनियन नीचे कमेंट बता सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। थैंक यू आपको वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वन में। Good bye.